नमस्कार and welcome you world affairs, मैं हूं prashant dhawan. Now recently आपने देखा होगा कि भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में एक काफ़ी बड़ी कमी आई है। यहाँ पर आप देख पाओगे India's foreign exchange reserves fall by 80 billion dollars. पिछले दो सालों में आप अगर देखो तो ये ईयरली बेसिस पे सबसे बड़ा फॉल है, सीधा 80 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा हमारा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कम हो चुका है। और इसका मेन रीज़न क्या है? मेन रीज़न है कि हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व से हमारी करेंसी को हम बचा पाए, डॉलर के मुकाबले ryupee 85, 90 के आसपास ना पहुंच जाए, 80 के आसपास ही बना रहे तो it will be better for everyone. मगर इसकी एक कीमत भी है। कीमत यह है कि हर हफ्ते हम देख रहे हैं ऑन एन एवरेज हमारा विदेशी मुद्रा भंडार 3.6 बिलियन डॉलर्स गिरता जा रहा है और एज ऑफ now India का विदेशी मुद्रा भंडार 550 बिलियन डॉलर्स के आसपास है। इस स्पीड से अगर हम लगातार बढ़ते रहे तो अगले साल आपको भारत का विदेशी मुद्रा भंडार 500 बिलियन डॉलर से भी नीचे दिखेगा। नाउ इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि विदेशी मुद्रा भंडार से हम ryupee को कैसे बचा पाते हैं। बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा, मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि नानमादोल ये एक बहुत ज्यादा खूंखार टाइफून है, बहुत न्यूज में है और एक देश ने एक रेयर स्पेशल वार्निंग इशू करी है कि जब ये टाइफून हमारे देश को हिट करेगा बड़े स्केल पर तबाही होने वाली है, तो पूरा देश तैयार रहे। तो आपको बताना है कि नानमादोल पर स्पेशल वार्निंग इशू करने वाला देश कौन सा है? चाइना, जापान, यूएसए या फिर इंडिया? कमेंट सेक्शन में सब लोग करो आंसर, सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के अंत में। ना ये आपके सामने एक बहुत ही अच्छा चार्ट है, इससे आप समझ पाओगे कि अभी भारत के सामने क्या चैलेंज है और ये चैलेंज भविष्य में बड़ा क्यों होने वाला है। 12 साल पहले आप अगर जाओ तो 2010 में एक साल में भारत ने अपने विदेशी मुद्रा भंडार में 13.8 बिलियन डॉलर्स का इजाफा किया था। फिर आने वाले तीन सालों में थोड़े थोड़े हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स डिप्लीट होते गए। फिर आया 2014, 2015, लगातार हमने देखा, देखो 2014, 15, 16 और 17 में लगातार 26, 31, 10 बिलियन, 50 बिलियन भारत का विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ता रहा। 2018 में थोड़ी गिरावट आई और फिर 2019-20 में रिकॉर्ड उछाल हमको देखने को मिला भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में। और जब मैं कहता हूं विदेशी मुद्रा भंडार तो हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं? विदेशी मुद्रा भंडार में हम काउंट करते हैं गोल्ड को कि कंट्री के पास सोना कितना है, उसके अलावा आईएमएफ के special drawing rights, reserve position क्या है उसकी आईएमएफ में, हालांकि इन दोनों का रोल बहुत कम होता है। मेन जब हम बात करते हैं फॉरेक्स रिजर्व की तो फोकस होता है फॉरेन करेंसी एसेट्स पर कि डॉलर्स हमारे पास कितने हैं, यूएसए के ट्रेजरी बिल्स कितने हैं हमारे पास। तो इसमें भारत ने बहुत ज्यादा इजाफा किया 2019 और 2021 में, और इसलिए आपने नोटिस किया होगा कि इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज पर बहुत वीडियोस लगातार आ रही थी। कई लोग डिस्कस कर रहे थे कि इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व तो 600 बिलियन, 650 बिलियन डॉलर्स के पार निकल गए।
मगर फिर आता है 2022। 2022 में बहुत बड़ा खड्डा हो गया। ऐसा गड्ढा आप अगर देखो तो 2010 में भी हमको नहीं दिखा था। इट इज़ क्वाइट यूनिक कि किस तरीके से इसी साल में, और अभी तो ये साल ख़त्म भी नहीं हुआ, हमारे विदेशी मुद्रा भंडार 82 बिलियन डॉलर्स गिर चुके हैं। और ये जो साइकिल है ऐसा नहीं है कि अब रिवर्स हो जाएगी कि अगले साल हमारे विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ जाएंगे। आने वाले एक दो साल तक पॉसिबिलिटी है कि स्थिति आपको ऐसी ही दिखेगी। और इसका रीज़न क्या है? रीज़न ये है कि भारत सरकार ने ये डिसाइड कर लिया है कि रुपी हम बचाएंगे, रुपी को ज़्यादा नहीं गिरने देंगे। अभी आप अगर देखो तो रुपी की वैल्यू है वन डॉलर के हिसाब से 79 के आसपास। कंपैरिजन अगर मैं करूं इंडियन रुपी का ब्रिटिश पाउंड से, जापानीज येन से, तो बाकी करेंसीज बहुत ज़्यादा गिरी है, इंडियन रुपी फिर भी थोड़ा बहुत स्टेबल रहा है। बट प्रॉब्लम यह है कि भारत की जो निर्भरता है कच्चे तेल पर और इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स के इंपोर्ट पर, ये बहुत ज़्यादा है। और अगर रुपी हाथ से निकल गया तो अगले साल बजट बनाने में भी दिक्कत आएगी, कंट्री में सरकार प्रॉपरली पैसा खर्च नहीं पाएगी, क्योंकि भारत को जो कच्चा तेल चाहिए होता है उसका 85% हम करते हैं इंपोर्ट। उसके अलावा हम लोग मोबाइल फ़ोन जो परचेज करते हैं, काफ़ी बार लैपटॉप्स परचेज करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स परचेज करते हैं, कुछ डेफिनेटली इंडिया में बनी होती है, मगर इनके बहुत सारे पार्ट्स, कई बार तो पूरा मोबाइल फ़ोन ही बाहर से आता है। तो हर साल इंडियंस 57 बिलियन डॉलर्स के इलेक्ट्रॉनिक गुड्स कर लेते हैं इंपोर्ट। और अगर मान लीजिए कि रुपये बहुत ज़्यादा गिर जाता है, डॉलर के मुकाबले पहुंच जाता है नब्बे रुपये, इवन सौ रुपये के आसपास, तो इंपोर्ट करने में हमको और भी ज़्यादा परेशानी आएगी और इससे डायरेक्टली हमारे देश में इन्फ्लेशन भी होगी। तो सरकार के पास ओवरऑल रूम बहुत ज़्यादा कम है। और देखिए फॉरेक्स रिजर्व ना हम काफ़ी बार कहते हैं कि इंश्योरेंस कवर की तरह होता है, मगर एक limited insurance cover. Insurance cover almost आप कह लीजिए, आप अगर मान लो मुश्किल के दिन आ गए ना तो आप कहते हो कि यार इंश्योरेंस कवर है उससे हम बच जाएंगे। और आरबीआई ने काफ़ी बार कहा है कि मान लो कल को बहुत बड़ी आपदा आ गई, अर्थक्वेक आ गया, कल को मान लो कोई भी बहुत ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम आ गई देश में, तो तब भी हम नौ महीने का जो इम्पोर्ट है ये कवर कर लेंगे, इतने हमारे पास अभी विदेशी मुद्रा भंडार है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे पास इतने Foreign Exchange reserves रहे कि कल को कोई भी प्रॉब्लम आए, वॉर आए, कुछ भी हो, हमारा कंट्री उसको सस्टेन कर पाए। मगर प्रॉब्लम ये है कि जो ये इंश्योरेंस कवर है ना, इसको ही हमने धीरे धीरे खाना स्टार्ट कर दिया। और ना सिर्फ इंडिया ऐसा कर रहा है, दुनिया भर में कई देश हैं। थाईलैंड, इंडिया दुनिया में सबसे ज़्यादा अपना विदेशी मुद्रा भंडार यूज़ कर रहे हैं अपनी करेंसी को बचाने के लिए। उसके अलावा आप देखोगे South Korea, Indonesia, Malaysia, various countries हैं जो लगातार अपना विदेशी मुद्रा भंडार कन्वर्ट कर रहे हैं, डॉलर्स परचेज कर रहे हैं और उस डॉलर से अपनी करेंसी को सपोर्ट कर रहे हैं इंटरनेशनल मार्केट में। अब यहाँ पर आप कहोगे वेट, इंटरनेशनल मार्केट ये कहाँ पे है? ये इंटरनेशनल मार्केट कहाँ पे है? जहाँ पर हम अपना विदेशी मुद्रा भंडार बेचते हैं और उससे रुपी को सपोर्ट करते हैं। देखिए इसे हम कहते हैं फॉरेन एक्सचेंज मार्केट। ये ऐसा नहीं है कि इसके कोई हेडक्वार्टर्स हैं, इसके आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट ट्रेडिंग सेंटर्स मिलेंगे न्यूयॉर्क में, लंदन में, उसके अलावा सिडनी में, टोक्यो में। यहाँ पर करेंसीज एक्सचेंज की जाती है। और आरबीआई लिटरली क्या करता है कि जो हमारा विदेशी मुद्रा भंडार है, मान लो डॉलर्स हमारे पास बहुत सारे पड़े हैं, ये फॉरेक्स मार्केट में हम बेच देते हैं और इंडियन रुपी परचेज कर लेते हैं। ये कुछ ऐसा ही है कि मान लीजिए आपके बैंक अकाउंट में बहुत सारे पैसे पड़े हैं और फिर अलग से आपका एक बिजनेस भी चल रहा है, आपके बिजनेस में आपकी सेल बहुत कम हो रही है, लोग आपका जो प्रोडक्ट है परचेज नहीं कर रहे, तो आप कह रहे हो यार अभी के लिए ना दुकान को सपोर्ट करने के लिए मैं अपनी सेविंग से ही पैसे निकाल करना अपनी दुकान से खुद ही सामान परचेज करता रहता हूँ ताकि सेल दिखे, लगे कि कुछ हो रहा है, इकोनॉमिक एक्टिविटी यहाँ पर की जा रही है। तो ऑब्वियसली ये हम बहुत लंबे समय तक नहीं कर पाएंगे। व्लादिमीर पुतिन को इंडिया ने काफ़ी बार कहा है कि यूक्रेन वॉर अब खत्म कर दीजिए, कच्चे तेल के दाम बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, इसका नेगेटिव इंपैक्ट हमको भी हो रहा है, मगर क्लियरली यूक्रेन वॉर लगता नहीं है कि इमीडिएटली खत्म होने वाली है, लग रहा है कि अब ये वॉर चलेगी। तो इंडिया को तैयार रहना होगा आने वाले दो से लेकर तीन साल तक पॉसिबली कि हमारे जो विदेशी मुद्रा भंडार है ये कम होंगे। कोई बड़ी बात नहीं है एक बार को 400 बिलियन डॉलर्स के आसपास भी पहुंच जाएं, बट ये जो टाइम हम बाय कर रहे हैं अपने विदेशी मुद्रा भंडार से, जो हम अपनी सेविंग्स को यूज करके सिचुएशन कंट्रोल में रखेंगे, करेंसी को कंट्रोल में रखेंगे, इस दौरान भारत के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये बात हमारे पीएम पचासियों बार कह चुके हैं, कच्चे तेल पर निर्भरता कम करनी होगी, क्योंकि सारा खेल यही है। हम मान के चल रहे हैं कि अभी के लिए सेविंग्स पर जी लो, आने वाले कुछ सालों में जो मेन खर्चा है कच्चे तेल को परचेज करने का, इसको हम बहुत हद तक एलिमिनेट कर देंगे। फिर उसके बाद एक बार को जब फॉरेक्स रिजर्व 300-400 बिलियन तक पहुंचेंगे भी, अगर वो टाइम आता भी है, तब तक इंडिया को उसकी इतनी आवश्यकता भी नहीं होगी, हम लोग अपनी करेंसी को बिना डॉलर में कन्वर्ट किए भी काम चला पाएंगे। तो ये जो बात बोली है ना पीएम मोदी ने, टारगेट है कि इंडिया ने एम किया है कि 50% नॉन फॉसिल फ्यूल एनर्जी होनी चाहिए हमारी 2030 तक। ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टारगेट है भारत के लिए। उसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स में भारत अगर खुद मैन्युफैक्चर करता है तो वहां पर भी हमारा विदेशी मुद्रा भंडार काफ़ी हद तक बचेगा। और यह भी जो हम बलिदान दे रहे हैं अपने विदेशी मुद्रा भंडार का, इसकी कुछ जस्टिफिकेशन भी होगी, समझ भी आएगा कि ठीक है एक टाइम पे हमने थोड़ा सा अपनी सेविंग्स को खर्च लिया, मगर अब हम स्ट्रांग पोजीशन पे आ गए हैं। वर्स्ट केस सिनेरियो इंडिया के लिए ये हो सकता है कि जो ये 50% वाला एम है इसमें हम बुरी तरीके से फेल कर जाएं, इंडिया की ऑयल नीड बढ़ती ही रहे, इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग में हम सब लोग फेल कर जाएं, कुछ इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग हो भी ना, और हमारे विदेशी मुद्रा भंडार भी 300 बिलियन डॉलर के आसपास बचे हो, प्रॉब्लम आएगी। That will be a difficult time for India. तो इसलिए ये जो 10 साल है ये इंडिया के लिए मेक और ब्रेक ईयर्स हैं, and it will be very interesting to see कि हमारा कंट्री इवेंचुअली अपनी डेस्टिनी कैसे शेप करता है। ना वापस आते हैं हमने क्वेश्चन की तरफ कि रिसेंटली किस कंट्री ने स्पेशल वार्निंग इशू करी है टाइफून नान मादोल के लिए। ये है यहाँ पे आपकी option China, Japan, USA, India. सही उत्तर यहाँ पे है option option B is the right answer. Japan ने इशू करी है नानमादोल टाइफून के लिए स्पेशल वार्निंग। यहाँ पर आप देख पाओगे लाइक नेवर बिफोर, कई सालों से जापान को इतना ज़्यादा बड़ा चैलेंज फेस नहीं करना पड़ा और डेफिनेटली जापान को काफ़ी लॉसेस फेस करने पड़ेंगे इस पावरफुल टाइफून की वजह से। और फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC bank, NEET, IIT, JEE, कमेंट सेक्शन में जाओ इस वीडियो की और यहाँ पे पिन कमेंट में आपको मिलेगा ये लिंक और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं the course of your choice. For example let's say आपको परचेज करना है आईआईटी एग्जाम का कोर्स, तो सिंपली यहाँ पर क्लिक करिए आईआईटी पर और यहाँ पे आप परचेज कर पाएंगे कोर्स ऑफ योर चॉइस। और जो प्राइसेस यहाँ पर लिखी है ना, फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देख पाओगे लिखा है कि आप 42 मंथ का जो कोर्स है ये आप परचेज कर सकते हैं सिर्फ उन्नीस सौ रुपये पर मंथ देकर। ये प्राइस पे करने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। ये कोड आपको डिस्काउंट देगा यूपीएससी, एसएससी, नीट किसी भी एग्जाम के कोर्स में on Unacademy. So use the code PD10 and save your hard earned money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.